दोस्तों नमस्कार, मैं doctor Pradeep Kumar Singh, senior orthopaedic consultant, आप सभी लोगों का Om Sai ortho and physio centre में स्वागत है। दोस्तों मैं आज आपको ये दिखाऊंगा कि जो Walking Plaster होता है, जो फाइबर ग्लास जो प्लास्टर होता है, उसको कैसे काटते हैं। दोस्तों इसमें मार्किंग करते हैं, चाहे मार्कर से या फिर स्केच पेन से या पेन से, दोनों तरफ से पहले इसमें मार्क लगा लेते हैं। फिर उसके बाद प्लास्टर कटर होता है, जो वाइब्रेटर कटर होता है, बेसिकली वो रोटेट नहीं होता, सिर्फ वाइब्रेट होता है, जिससे मैं ये दिखा रहा हूँ पेशेंट को कि अगर स्किन से भी टच हो जाए तो ये स्किन को हर्ट नहीं करेगा, स्किन को नहीं काटेगा, जिससे पेशेंट का कॉन्फिडेंस बढ़ता है। तो दोस्तों ये देखिए, मार्किंग जहाँ पे करे हुए हैं वहाँ से ये प्लास्टर से हम कटर से हम काट रहे हैं और इसको दोनों तरफ से हम इसको प्लास्टर कटर से काटते हैं, जिससे कि इस प्लास्टर को हम निकाल सकें। और दोस्तों अगर आप प्लास्टर लगाए हों और आसपास आपको प्लास्टर निकालने की बहुत इमरजेंसी है, कोई प्रॉब्लम हो रही है, ईचिंग हो रही है, पेन हो रहा है, तो अगर आसपास कहीं प्लास्टर कटने की फैसिलिटी नहीं हो तो आप सिंपल हार्डवेयर की शॉप पर जो आरी होती है, जो नॉर्मल लोहे की ताला या कुछ काटने के लिए हम लोग लाते हैं, उससे भी हम इसी मार्किंग वाले निशान के ऊपर से दोनों तरफ से काट सकते हैं। अब मशीन से तो हम टेन मिनट में काट लेते हैं, लेकिन अगर उससे काटना होगा तो कम से कम घंटा से लेके डेढ़ घंटे तक का भी टाइम लग सकता है। तो लेकिन जैसे दोनों तरफ से निशान लगाए हैं वैसे निशान लगा के ही काटना होता है। उसके बाद देखिए हम स्प्रेडर से इसको स्प्रेड कर रहे हैं, फिर ये सीजर से इसको काट के हम बाहर निकाल देंगे। सॉ है उसका मैं फ़ोटो लास्ट में आपको दिखाऊंगा कि आप अपने आप भी इसको इमरजेंसी में काट के निकाल सकते हैं। इसी तरीके से हाथ में भी हमको दोनों तरफ से आगे और पीछे से निशान लगा के काटना होता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.